हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का haresh classes के इस एक नए वीडियो लेक्चर में। आज मैं आप लोगों को यूपी बोर्ड class twelfth 2025 board exam की दृष्टि से एक most important English model question paper with solution provide कराने जा रहा हूँ। और साथियों, क्वेश्चन पेपर का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का आप लोगों को देखने को मिलेगा। समय आपको पता ही है, पूर्णांक आपको पता है, निर्देशों को एक बार अवश्य सही से आप लोग पढ़ लीजिएगा। तो साथियों, सेक्शन ए आपका रीडिंग पर रहेगा और मैं आपको इस टॉपिक को बहुत अच्छे से डिस्कस करने जा रहा हूँ कि किस प्रकार से एक अनसीन पैसेज को आप सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें जो निर्देश दिया है इसे पढ़िएगा। Read the following passage carefully. आ रहे पैसेज को सावधानी पूर्वक पढ़िए and answer the questions that follow, और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आप चाहें तो इस पैसेज को पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों से कहूँगा सबसे पहले क्वेश्चन को एक बार अच्छे से रीड कर लें और आधा आंसर आप लोग क्वेश्चन से ही बनाने का प्रयास करें, और जो क्वेश्चन में आपसे कीवर्ड पूछा है उसके आधार पर पैसे से आसानी से आप अपने आंसर को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखते हैं जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, what do many people complain about, यानी कि बहुत से लोग किसके बारे में शिकायत करते हैं। तो सबसे पहले हम इसी में से आंसर बनाएंगे साथियों। तो आप जानते हैं डब्ल्यू एच जो वर्ड होते हैं वे केवल क्वेश्चन पूछने का कार्य करते हैं, इसीलिए आंसर में हम इन्हें मेंशन नहीं कर सकते हैं। यहाँ देखा जाए do helping verb है और कंप्लेन आपका मेन वर्ब है। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कि आपको भलेसक वह प्रीपोजिशन से जोड़कर सब्जेक्ट को दे दे, काफ़ी लंबा चौड़ा बना दे, लेकिन हमेशा हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में जो लिखा है उसे आप सब्जेक्ट के रूप में ट्रीट करेंगे। तो यहाँ आपका सब्जेक्ट हो जाएगा मैनी पीपल। अब आप जानते हैं जो इंडेफिनिट की हेल्पिंग वर्ब है, जैसे प्रेजेंट में डू हो गया और डज हो गया, और पास्ट इंडेफिनिट की बात करें तो डिड हो गया। ये या तो निगेटिव सेंटेंस में यूज होती हैं या फिर हम बात करें इंट्रोगेटिव सेंटेंस में यूज होती हैं।
तो जब आप आंसर लिखते हैं तो वह आपका एक असर्टिव सेंटेंस में आंसर होता है, या तो वो अफर्मेटिव में आप देंगे या फिर निगेटिव में। अब इनके साथ में नॉट हो तो आप इन्हें सब्जेक्ट के बाद लिख देंगे। क्या कहा मैंने कि अगर इनके साथ में अगर आपको नॉट दिया होता, क्या दिया होता? नॉट, यानी कि यहाँ पीपल के बाद आपको नॉट होता तो आप मैनी पीपल do not लिख देते। लेकिन जब इनके साथ आपको नॉट नहीं दिया है तो डू को जब आप हटाएँगे तो आपको बी वन लिखना है और बी वन आपको पहले से ही मिलेगा। अगर आपको डज को हटाना है तो जो वर्ब आपको दी है उसमें आपको एस या ई एस ऐड करना है। और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपका डिड से पूछा जाता है तो डिड आप हटाएँगे तो आपको लिखना होगा सेकेंड फॉर्म। पहली बात क्लियर है। डू आप हटाएँगे तो आपको we one लिखना है, डज हटाएँगे तो आप एस या ई एस का प्रयोग करेंगे और डिड हटाएँगे तो आपको सेकंड फॉर्म लिखना है। इनके अलावा जो भी हेल्पिंग वर्ब हैं जैसे कि एज एम आर हो गई, वॉज वर हो गई, हैज हैव हो गई, हैड हो गई, will shall, can could, should, जो भी दी हैं उन्हें हम सब्जेक्ट के बाद लिख देंगे। तो आपको ये भी क्लियर हो चुका है कि सर हमें ना तो वॉट लिखने की आवश्यकता है और ना डू. तो सब्जेक्ट हो जाएगा मैनी पीपल, डू हटेगा तो कंप्लेन फर्स्ट फॉर्म है तो इसमें हमें कुछ भी लिखने की आवश्यकता नहीं है। आगे लिख देंगे about, many people complain about, यानी कि बहुत से लोग के बारे में शिकायत करते हैं। आप चाहें तो यहाँ अबाउट को हटा भी सकते हैं क्योंकि सीधा आंसर हम यहाँ लिखेंगे। व्हाट से क्वेश्चन पूछा है तो आपको कनेक्टिंग वर्ड दैट का ध्यान रखना है। किसका ध्यान रखना है साथियों? दैट का। तो मैनी पीपल कंप्लेन, बहुत से लोग शिकायत करते हैं दैट की। अब यहाँ तक आपने देखा कीवर्ड है आपका कंप्लेन। क्वेश्चन में कीवर्ड क्या है? कंप्लेन। आइए पैसेज में इसे ढूंढते हैं। तो आप देखेंगे ये लिखा हुआ है कंप्लेन, बिल्कुल आंसर आपका बना हुआ है मैनी पीपल कंप्लेन, बहुत से लोग शिकायत करते हैं दैट की। आगे पीपल के लिए प्रोनाउन आप लिख देंगे दे। आगे have broken down, broken down का मतलब है स्वास्थ्य का खराब होना, यानी कि they have broken down, उनका स्वास्थ्य खराब हो चुका है थ्रू ओवरवर्क, अत्यधिक कार्य करने से। एक छोटी सी चीज़ और ध्यान रखेंगे, ये प्रेजेंट में है इसीलिए आपने हेल्पिंग वर्ब यहाँ प्रेजेंट में रखी है। अगर ये पास्ट में होता तो यहाँ आप पास्ट में पहुँचा देते, यानी कि हैड लिख देते। तो पहले क्वेश्चन का आंसर बहुत आसान तरीके से आप लिखेंगे, मैनी पीपल कंप्लेन, बहुत से लोग शिकायत करते हैं दैट कि they have broken down, उनका स्वास्थ्य खराब हो चुका है थ्रू ओवरवर्क, यानी कि अत्यधिक कार्य करने से। किसी भी तुक्का लगाने की आपको आवश्यकता नहीं है। कोई दिक्कत है? अगला देखिए second question, what is the cause of breakdown, यानी कि स्वास्थ्य खराब होने का क्या कारण है। तो देखिए यहाँ ऑफ से जुड़ा हुआ है, तो सबसे पहले आप यहीं से बनाएंगे the cause of breakdown, T capital हो जाएगा the cause of breakdown. अब व्हाट आप हटा देंगे, यहाँ आपको एज दिया है तो आप आगे लिख देंगे is. The cause of breakdown is. अब साथियों इसमें कीवर्ड है आपका ब्रेकडाउन। आइए देखते हैं इसका आंसर कैसे लिखेंगे आप। तो आप कहेंगे कि सर ये लिखा हुआ है ब्रेकडाउन इज लिखा है ना, तो आपने वहाँ से तो बना ही लिया है the cause of breakdown is. तो हम आगे क्या लिख देंगे, मोर फ्रिक्वेंटली द रिजल्ट, यानी कि अधिक प्राय परिणाम होते हैं ऑफ फुलिशली वेस्टेड, यानी कि मूर्खतापूर्वक बर्बाद की गई एनर्जी, यानी कि ऊर्जा का। तो आपने क्या लिखा, the cause of breakdown is more frequently the result of foolishly wasted energy. कोई दिक्कत है बताओ। अब मुझे आप फुलिश का एंटोनियम्स बताएंगे कमेंट में, कमेंट कीजिएगा, और फुलिश का क्या बताएंगे, एंटोनियम्स। अगला क्वेश्चन देखिए, who will be able to retain his health. Retain का मतलब होता है किसी चीज़ को बनाए रखना, यानी कि कौन अपने स्वास्थ्य को बनाए रखने में सक्षम होगा। तो साथियों जब भी आपको क्वेश्चन हु से पूछा जाए तो उसी के स्थान पर आपको आंसर देना होता है। तो आइए हु की जगह पर हम आंसर लिखेंगे। अब यहाँ रिटर्न की बात की गई, आप कीवर्ड देख लीजिए रिटर्न कहाँ लिखा हुआ है। तो आप कहेंगे कि सर ये लिखा हुआ है, तो ये हम देखें तो ही ये तो नहीं लिखेंगे। सबसे पहले आपको नाउन लिखना होता है, क्या लिखना होता है, नाउन। तब हम क्या लिखेंगे, प्रोनाउन। तो यह ही आया किसके लिए, ये हमें देखना है, आंसर हमें वही मिल जाएगा। तो आप कहेंगे सर जैसे हम इसे पढ़ेंगे तो आप देखते चले आएंगे, ये लिखा हुआ है the man who can work with a steady and calm persistency freed from all anxiety and worry and with his mind utterly oblivious to all but the work he has in hand. तो ये दिया है आपको, तो इसी के लिए ये यहाँ रिटर्न है। तो आपको आंसर लिखना है हु की जगह पर, तो आप लिखेंगे the man यानी कि वह व्यक्ति, हु कैन वर्क जो कार्य कर सकता है, विद अ स्टडी यानी कि दृढ़ता के साथ, यानी कि डिटर्मिनेशन के साथ, एंड काम परसिस्टेंसी और बिल्कुल शांत निरंतरता के साथ। उसी के बाद आगे लिख देंगे कॉमा लगाकर, कॉमा लगाना होगा आपको, और कॉमा लगाकर आप क्वेश्चन से ही लिख देंगे क्या, will be able to retain his health, वह अपने स्वास्थ्य को बनाए रखने में सक्षम रहेगा। तो एक बार फिर सुन लीजिएगा, the man से लेकर आपको पहले यहाँ तक पूरा लिख देना है और कॉमा लगाएँगे आप, और कॉमा लगा के आप लिख देंगे will be able to retain his health. आप कहेंगे सर बिगर हेल्पिंग वर्ब के, देखो ये लिखा है आपका सब्जेक्ट और ये है आपका रिलेटिव क्लॉज, ठीक है, यानी कि आप देख सकते हैं हु सब्जेक्ट है उसके बाद ये, तो यहाँ the man लिखने से आंसर नहीं बनेगा, क्यों, उसके बारे में एक्स्ट्रा दिया है तो वो आपको लिखना होगा। आगे देखिए, what is useful and health giving, यानी कि व्हाट क्या, इज यूजफुल लाभदायक है, एंड हेल्थ गिविंग और स्वास्थ्यवर्धक है। तो यहाँ आपको व्हाट की जगह पर ही आंसर लिखना है, क्योंकि ये, ये पूछ रहा है कि कौन सी ऐसी चीज़ है। तो आइए देखते हैं, इसमें आपको ये कीवर्ड ध्यान रखना है, यूजफुल एंड हेल्थ गिविंग। तो आप कहेंगे कि सर ये लिखा हुआ है हेल्थ गिविंग और वहाँ यूजफुल की जगह पर उसने सिनोनिम्स लिख दिया है बेनिफिशियल। तो आप क्या लिखेंगे व्हाट की जगह पर, वर्क यानी कि कार्य, वेदर ऑफ ब्रेन, चाहे वह ब्रेन का हो यानी कि मस्तिष्क का, और बॉडी या फिर शरीर का हो, is useful and health giving, क्या होता है, लाभदायक होता है और स्वास्थ्यवर्धक होता है। आप बेनिफिशियल चाहें तो बेनिफिशियल लिख सकते हैं, नहीं तो यूजफुल चाहें तो यूजफुल लिख सकते हैं। तो ध्यान रखेंगे क्या लिखेंगे आप, the work यानी कि कार्य, वेदर ऑफ ब्रेन या तो मस्तिष्क का हो और बॉडी या फिर शरीर का हो, is useful and health giving, क्या होता है साथियों, लाभदायक और स्वास्थ्यवर्धक होता है। आगे देखिए, which word in the passage means loss of health, यानी कि स्वास्थ्य के खोने का पैसेज में क्या अर्थ है, इसमें आपको एक शब्द बताना है। तो आपने देखा था मीन्स माने होता है सिनोनिम्स यानी कि पर्यायवाची। तो यहाँ आप पर्यायवाची लिखेंगे तो आपको ये लिखा हुआ है ब्रेक डाउन, देखिए ब्रेक डाउन लिखा हुआ है तो ये हो जाएगा। ब्रोकन डाउन नहीं लिखना है साथियों, वो तो थर्ड फॉर्म है, तो यहाँ आप लिखेंगे ब्रेक डाउन। तो क्या मीन्स हो जाएगा, लॉस ऑफ हेल्थ का ब्रेक डाउन। आगे कह रहा है which word in the passage is opposite to the word curse. Curse का आपको अपोजिट बताना है यानी कि एंटोनियम्स बताना है। अगर इसका सिनोनिम्स पूछता तो आप याद रखना पूछा गया है लास्ट ईयर में, बैन होता है, बी ए एन ई, लिख लेना आप, ठीक है। ये तो सिनोनिम्स है साथियों। आइए इसके एंटोनियम्स की बात करते हैं हम। तो ये लिखा हुआ है बून, बून माने होता है वरदान, कर्स माने क्या होता है अभिशाप, और बून माने होता है वरदान, तो ये इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा।
यहाँ आपसे कह रहा है write the adverb form of the word complete. Complete का आपको एडवर्ब फॉर्म बनाना है। तो वर्ब में जनरली या एडजेक्टिव में जनरली आप एल वाई सुफिक्स कर दें, यानी कि प्रत्यय लगा दें। तो यहाँ एल वाई लिख दीजिएगा तो ये हो जाएगा आपका कम्प्लीटली। क्या हो जाएगा साथियों? Completely. C O M P L E T E L Y, completely. कोई दिक्कत तो नहीं है। आइए सेक्शन बी, तो पंद्रह नंबर का वो रहा और बीस का सेक्शन बी रहेगा आपका। यहाँ कह रहा है आपसे क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंतर्गत write an article on any one of the following topics in about hundred to one fifty words, यानी कि आ रहे टॉपिक्स में से किसी एक टॉपिक पर आपको सौ से एक सौ पचास शब्दों की सीमा के अंतर्गत क्या लिखना है, आर्टिकल। सीमा को देख के सचिन मन लिख देना साथियों। पहला है आपका necessity is the mother of invention, यानी कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपका द प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, यानी कि बेरोजगारी की समस्या। और अगला है price rise in our country, यानी कि हमारे देश में बढ़ती कीमतें। दोनों मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके आर्टिकल्स हैं। आइए तीनों का मैं आपको सॉल्यूशन शो करता हूं। तो आप जो आर्टिकल आपसे पूछा था necessity is the mother of invention, इस पर आप आसानी से आर्टिकल लिख सकते हैं। जहाँ थोड़ा सा ये मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ इन्वेंशंस लिख लेना आप, ठीक है, इन्वेंशंस एक जगह और है ऐसे ही। तो आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और डिटेल में इसे हिंदी में समझना चाहते हैं तो मैंने एक्सप्लेन किया है, आपको प्लेलिस्ट में इसका वीडियो मिल जाएगा। तो ये है कंप्लीट आपका फर्स्ट आर्टिकल। आइए सेकंड को देखते हैं। जो सेकंड आर्टिकल था आपका द प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, आप देख सकते हैं लास्ट थ्री इयर्स में इतनी बार इसे पूछा है। तो आप इसे पैराग्राफ वाइज ही लिखें, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। वैसे मैंने इसे डिटेल में आप लोगों को प्रोवाइड किया हुआ है, लेकिन अगर यहाँ भी टाइम लेंगे तो काफ़ी लंबा वीडियो चला जाएगा। और आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग इसे थोड़ा सा शॉर्ट भी कर सकते हैं। अब देखते हैं जो आपका अंतिम आर्टिकल पूछा है, ये देखिए, ये भी आपका इम्पोर्टेंट है, इसे भी आप पैराग्राफ वाइज ही लिखेंगे। वीडियो को पॉज कर कर आसानी से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्ड। इसमें आपको किसी एक टॉपिक पर लेटर लिखना है और इसमें जो आपका फर्स्ट लेटर है काफ़ी इजी है और काफ़ी मोस्ट इम्पोर्टेंट भी है। और सेकंड आपका जो आपके डिविजनल ऑफिसर हैं उनसे एक नई पोस्ट ऑफिस खोलने के लिए आपको लेटर लिखना है। तो आइए दोनों के आंसर आपको शो कर देता हूँ। तो यहाँ से आप आंसर लिखेंगे, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बहुत अच्छे से मैंने इन्हें डिस्कस किया है आप लोगों के समक्ष हर एक टॉपिक को। अब अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ जाकर आप इन सभी का सॉल्यूशन बहुत अच्छे से कवर कर लेंगे। यहाँ आपको लास्ट में थैंकिंग you के बाद यहाँ लिख देंगे योर्स सिंसियरली और नीचे लिख देंगे एक्स वाई जेड। ये कट गया है थोड़ा सा पीडीएफ के अंदर। और जो सेकंड लेटर है ये आप देख सकते हैं, इसे भी बहुत अच्छे से मैंने डिस्कस किया हुआ है। आप चाहें तो इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये यहाँ I want लिखा हुआ है, ठीक है, I want ये आपको दिखाई ना दे तो यहाँ। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो इस क्वेश्चन पेपर में आपको पूछा है। सेक्शन सी, यह आपका ग्रामर बेस्ड है। इसे भी बहुत अच्छे से मैंने आपको टीच किया है, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ आपसे क्वेश्चन नंबर फोर के अंतर्गत कह रहा है choose the correct option to answer the following questions. आ रहे प्रश्नों के उत्तर के रूप में सही विकल्प का चुनाव कीजिए। इस क्वेश्चन के अंतर्गत पांच क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। तो इसमें पहला क्वेश्चन आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पर बेस्ड रहेगा और एक मोस्ट इम्पोर्टेंट वन वर्ड है one who looks at the dark side of things is called. एक ऐसा व्यक्ति जो वस्तुओं को निराशा की दृष्टि से देखता है उसे हम क्या कहते हैं? तो पहला ऑप्शन है एथिस्ट यानी कि नास्तिक। ये भी इम्पोर्टेंट है, तो आप कहेंगे a person who does not believe, a person who does not believe in the existence of God. एक ऐसा व्यक्ति जो भगवान के अस्तित्व में विश्वास नहीं करता है उसे हम कहते हैं एथिस्ट। और थीस्ट माने होता है आस्तिक, इसके लिए आप लिखेंगे a person who believes, a person who believes in the existence of God. एक ऐसा व्यक्ति जो भगवान के अस्तित्व में विश्वास करता है उसे हम कहते हैं थीस्ट। ऑप्टिमिस्ट, इसे हम कहते हैं आशावादी। यहाँ डार्क की जगह पर लिखा होता ब्राइट, क्या लिखा होता? ब्राइट, तो आपका हो जाता ऑप्टिमिस्ट। लेकिन उसने डार्क पूछा है तो अब आपके पास ऑप्शन ही क्या बचा? पेसिमिस्ट, तो ये हो जाएगा आपका निराशावादी। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका इसमें बिल्कुल सही है। अब आप मुझे बताएंगे ऑप्टिमिस्ट का एंटोनियम्स क्या होगा, कमेंट में बताइएगा। अगला क्वेश्चन है the phrase pick holes in means. Pick holes का आपको मतलब बना-, बताना है। तो फर्स्ट ऑप्शन ही आपका सही है, फाइंड फॉल्ट विद, यानी कि किसी की गलती को निकालना। यहाँ ये भी अच्छा वर्ड है वेरी डियर, इसके लिए आप लिखेंगे द एप्पल्स ऑफ आइज, यानी कि आंखों का तारा होना। कॉन-, आ, कॉन्टिन्यूसली इसका मतलब होता है निरंतर, तो आप कह सकते हैं स्ट्रेच्ड, ठीक है। और डिक्रीजिंग मान होता है when on, क्या होता है? When on, इसका मतलब होता है कमी होना। तो सारे के सारे अच्छे वर्ड हैं आपके। आगे आपसे कह रहा है the synonym of sewerage. Sewer का मतलब होता है बिल्कुल सटीक या तीखा। लॉडेबल, इसका मतलब होता है प्रशंसनीय, तो प्रेज वर्दी हो जाएगा आपका इसका सिनोनियम्स पूछा गया है आपसे। प्रेज वर्दी, प्रेज वर्दी माने क्या होता है साथियों? तो आप कहेंगे सर लॉडेबल। 2022 डबल ई क्वेश्चन पेपर में इसे पूछा है। डिस्पाइज मान होता है घृणा, जैसे कि आपका हेट हो गया, अगर हेट ना पूछे तो एभॉर, ये वर्ड पूछा भी गया है आपसे, ठीक है, एभॉर। बेटर, बेटर माने होता है अधिक अच्छा, तो इसका तो नहीं बनेगा, लेकिन एंटोनियम्स इसका बना सकते हैं आप वर्स। क्या बना सकते हैं एंटोनियम्स? वर्स, ये भी काफ़ी पूछा गया है। तो आपका सही ऑप्शन क्या होगा बताइएगा, एक्यूट। जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ इन्हें आप अवश्य लिख लें, क्योंकि सारी चीज़ें यहीं से आपको देखने को मिलेंगी। अगला क्वेश्चन है आपका, one should not abuse his father, यानी कि हर किसी को अपने पिता को गाली नहीं देनी चाहिए। Which word in this sentence is an error, यानी कि इस वाक्य के किस एक शब्द में गलती है। क्या शुड में गलती है, हिज में गलती है, नॉट में गलती है या वन में गलती है। आइए मैं कॉन्सेप्ट आपको समझा देता हूँ। जब वन आपका सब्जेक्ट के रूप में आए तो यह आपका इंडेफिनिट प्रोनाउन होता है, तो इसके साथ आपको पजेसिव एडजेक्टिव वंस का यूज करना होता है। किसका यूज करना होता है साथियों? वंस। वो जानबूझकर हमें हिज देता है। क्या देता है? हिज। तो हिज नहीं बल्कि क्या होना चाहिए था? वंस। लेकिन उसने पूछा है किस शब्द में गलती है, तो गलत हमारा हिज है, यही ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। दूसरी कंडीशन भी सुन लीजिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। जब आपको वन दे दिया जाए और इसके बाद में सिलेक्शन की बात करेगा आपका प्रीपोजिशन ऑफ, तो इसके बाद में आपको प्लूरल काउंटेबल नाउन चाहिए साथियों। क्या चाहिए? प्लूरल काउंटेबल नाउन। अगर प्रोनाउन है तो वह प्लूरल होना चाहिए, जैसे कि हिम होना गलत हो जाएगा, हर होना गलत हो जाएगा। फिर क्या लिखेंगे सर? तो आप या तो अस लिख सकते हैं, या आप यू को ट्रीट करते हैं तो यू लिख सकते हैं, या फिर दैम लिख सकते हैं। प्रोनाउन ये तीन ही लिखे जाएंगे। अब आपसे कह दिया जाए वन ऑफ बॉय, सही है, आप कहेंगे नहीं सर बॉयज़ होना चाहिए, क्योंकि एक में से एक का कैसे सिलेक्शन होगा। तो ये क्वेश्चन आपका पूछा था सरदार पटेल, मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, Sardar Patel was one of, one of the greatest, greatest superlative है, ठीक है, लीडर। बताइएगा क्या गलती है इसमें। तो आप कहेंगे सर वन ऑफ के बाद में हमें लीडर्स चाहिए। क्या चाहिए? लीडर्स। तो बात क्लियर है, इस प्रकार से आपसे गलती पूछी गई है। आइए आगे देखते हैं, एक क्वेश्चन आपके लिए है, Tulsidas was one of the greatest poet. इसमें क्या गलती है कमेंट में सेंड करेंगे। Tulsidas was the, sorry, Tulsidas was one of the greatest poet. आगे आपसे कह रहा है the antonym of modern age. Modern का आपको एंटोनियम्स बताना है, मोस्ट इंपोर्टेंट वर्ड है। तो मॉडर्न माने होता है आधुनिक। ऑप्शन फर्स्ट है आपका स्टेल, स्टेल माने बासी होता है, तो आप लिख देंगे फ्रेश। क्या लिख देंगे? फ्रेश। ये भी डबल ई क्वेश्चन पेपर 2022 में पूछा है। वर्चू मोस्ट इंपोर्टेंट वर्ड है, इसका मतलब होता है गुण, तो इसके लिए आप अपोजिट लिखेंगे तो वाइस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वाइस। दोनों क्लियर हैं पहले। अगला है इसमें फर्टाइल। फर्टाइल माने होता है उपजाऊ, तो इसके लिए आप लिखते हैं वरेन। वरेन माने क्या होता है साथियों? तो आप कहेंगे बंजर। क्या होता है? बंजर होता है। एक मिनट, स्पेलिंग गलत लिख दी शायद मैंने, ई एन होता है, बरेन, ठीक है। उसके बाद में आगे हम बात करें एंशिएंट। एंशिएंट माने प्राचीन होता है, तो ऑप्शन यही आपका सही हो जाएगा। अगर आपको ओल्ड दे दे तो ओल्ड नहीं रहेगा, क्योंकि गलती हो सकती है, ओल्ड का न्यू होता है। क्या होता है? न्यू, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत है तो बताओ। और जो फर्टाइल है इसका सही से लिख लेना आप, B A double R E N, ठीक है। इसका मतलब होता है बंजर। क्या होता है? बंजर। पूछे जाने की संभावना रहेगी। आगे है क्वेश्चन नंबर फाइव, जिसके अंतर्गत आपसे कह रहा है Change any one of the following into indirect speech. आ रहे वाक्यों में से किसी एक को इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज कीजिए, यानी कि परिवर्तित कीजिए। तो पहला क्वेश्चन है, he said to me please give me your book for two days. तो साथियों रिपोर्टेड स्पीच प्लीज या काइंडली से आपको देखने को मिले तो सैड हो या सैड टू, उसे आप रिक्वेस्टेड में बदल देंगे। तो आप इसका आंसर लिखेंगे ही सैड या सैड टू को बदल देंगे रिक्वेस्टेड में। किसमें बदल देंगे? रिक्वेस्टेड में। उसके बाद आप लिख देंगे मी। प्लीज और काइंडली आप हटा देंगे। यहाँ आप वर्ब को इन्फिनेटिव बनाएंगे तो आपको लिखना होगा प्रीपोजिशन टू। क्या लिखना होगा? टू। आगे आप लिखेंगे गिव, ठीक है। मी को आप, मी को आप चेंज करेंगे तो यहाँ हो जाएगा ऑब्जेक्टिव केस, ही से चेंज करेंगे तो हिम, और योर को मी से चेंज करेंगे तो हो जाएगा माई, क्योंकि your possessive adjective है। आगे आप लिख देंगे बुक फॉर टू डेज। तो he requested me to give him my book for two days. अगला क्वेश्चन है इसमें आपका, they said to us, यानी कि उन्होंने हमसे कहा, why are you not playing, तुम क्यों नहीं खेल रहे हो। तो साथियों जब भी आपकी रिपोर्टेड स्पीच इंट्रोगेटिव सेंटेंस में दी हो तो सैड हो या सैड टू, उसे आप आस्क्ड में बदल देंगे। अगर वह हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट हुआ है तो आप कनेक्टिंग वर्ड if लगाएंगे कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह पर, और सेंटेंस को असर्टिव में बदल देंगे। अगर डब्ल्यू एच वर्ड से क्वेश्चन ही पूछा है तो उस डब्ल्यू एच वर्ड को ही आप कंजंक्शन बना दें और आगे आप असर्टिव सेंटेंस में उसे कन्वर्ट कर दें। तो सबसे पहले आप यहाँ लिखेंगे दे, और सैड या सैड टू को आप बदल देंगे आस्क्ड में। यहाँ लिख देंगे आप अस, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाएंगे, डब्ल्यू एच वर्ड है तो आप यहाँ लगा देंगे वाई, ठीक है। उसके बाद यू को अस से चेंज करेंगे तो हो जाएगा वी, एज एम आर आपका पास्ट में चला जाएगा तो हो जाएगा वी के अकॉर्डिंग वर, नॉट का नॉट रहेगा और प्लेइंग का प्लेइंग रहेगा, ठीक है, और फुल स्टॉप। तो they asked us why we were not playing. अगर मान के चलिए यहाँ वाई नहीं होता साथियों, ये केवल ऐसे होता आर you not playing, तो आप क्या लिख देते, they asked us. क्या लिख देते, they asked us. अब यहाँ आपको इफ लगाना होता, क्या लगाना होता, if. You को आप अस से चेंज करेंगे तो वही हो जाएगा आपका वी, और ये हो जाएगा वर, आगे not playing. बात क्लियर है? तो ये आपको ध्यान रखना है। पूछे जाते हैं क्वेश्चन यहाँ से। आगे कह रहा है combine any one of the following into as directed, यानी आ रहे वाक्यों को निर्देश के अनुसार किसी एक को जोड़िए। कंबाइन का मतलब होता है जोड़ना। तो the sun rose, the boys went to school.
इसे आपको सिंपल में बनाना है, यानी कि सूर्य उदित हुआ और लड़के स्कूल गए। तो देखिए दोनों सेंटेंसेज के सब्जेक्ट अलग अलग हैं। पहले सेंटेंस से आपको रीजन का पता चल रहा है, कारण क्या है, सूर्य उदित हुआ, परिणाम क्या है, लड़के विद्यालय गए। तो रीजन रिजल्ट का संबंध हो तो वहाँ आप नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट का प्रयोग करते हैं। तो ये एक्टिव वॉइस है, सबसे पहले आप लिख देंगे द सन, क्या लिख देंगे, द सन. एक्टिव है इसीलिए आप यहाँ हैविंग का प्रयोग कर देंगे। किसका प्रयोग कर देंगे, हैविंग। इसके बाद थर्ड फॉर्म लिखना है तो राज का थर्ड फॉर्म हो जाएगा राइजन। क्या हो जाएगा, राइजन। यहाँ कॉमा लगाइए, यहाँ केवल आपका दा में टी स्मॉल हो जाएगा और पूरा सेंटेंस लिख दीजिए। तो the sun having risen comma the boys went to school, ये हो गया आपका सिंपल, क्योंकि इसमें वेंट ही एक फाइनाइट वर्ब है। अगर यह पैसे में होता तो आप किसमें लिख देते, हैविंग बीन। जैसे कि मैं एक सेंटेंस लिख देता हूँ, the leader, the leader was slain, the leader was slain, the followers ran away, ये मान लेते हैं, ठीक है। तो देखिए दोनों सेंटेंस के सब्जेक्ट अलग अलग हैं, जहाँ द लीडर बोला है और जहाँ मैंने बोला है द फॉलोवर्स. वैसे नेता मरते नहीं हैं, ये बात ध्यान रखें। ये कह रहा है नेता का कत्ल कर दिया गया और जो अनुयायी थे वो भाग गए। तो ये देखिए वॉज के साथ में स्ले का थर्ड फॉर्म आपको दिया है स्लेन। तो आप इसका आंसर लिखेंगे द लीडर और वॉज को हटा देंगे क्योंकि पैसे में है, वॉज के तुरंत बाद वहीं लिख देंगे हैविंग बीन। क्या लिख देंगे, हैविंग बीन, और वॉज हटा देंगे, थर्ड फॉर्म आपको दिया है स्लेन। तो the leader having been slain comma the followers ran away. अगर मान के चलिए आपको वॉज वर के बाद में सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट दिया हो तो वॉज वर को आप बीइंग में बदल देंगे। किस में बदल देंगे, बीइंग में। आप कहेंगे सर कैसे, तो जैसे एक एग्जाम्पल है, it was a holiday, it was a holiday और we did not go to school, दो सेंटेंसेज हैं, यानी कि अवकाश था और हम विद्यालय नहीं गए। तो ये रीजन बता रहा है और यहाँ वी आपका सब्जेक्ट है, तो यहाँ वॉज आप देखें तो इसके बाद में थर्ड फॉर्म नहीं है, तो ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, तो आप लिखेंगे it being. क्या कर देंगे साथियों, it being. तो ये नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट पूरा फिनिश हो जाएगा। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे। आगे है ही इज पुअर, वह गरीब है, ही इज नॉट डिसऑनेस्ट, वह बेईमान नहीं है। अब साथियों इसे कॉम्प्लेक्स में बदलना है। जब भी आपको कॉन्ट्रास्ट का भाव देखने को मिले तो कॉन्ट्रास्ट कंजंक्शन आप ऑल दो या फिर दो का प्रयोग करेंगे, पहले सेंटेंस को लिख देंगे और यहाँ आप ऑल दो या दो के साथ में या तो कॉमा लगाएँगे या फिर यट, ठीक है, और आगे के वाले क्लॉज जो सेंटेंस आपको दिया उसे एज इट इज लिख देंगे।
तो आप कैसे कहेंगे? ऑल दो भले ही ही इज़ पुअर, वह गरीब है, या तो कॉमा या फिर यट ही इज़ डिसऑनेस्ट, फिर भी वह ईमानदार है। अब या तो वो आपको डिस और नॉट हटा देता तो ऑनेस्ट भी दे देता, लेकिन उसने परेशान किया है आपको, क्योंकि नॉट भी निगेटिव सेंस देगा और डिस भी, तो आपका मिलके हो जाएगा पॉजिटिव, यानी कि वह बेईमान नहीं है। तो आंसर होगा आपका although he is poor yet he is not dishonest. ऐसे भी कह सकता था आपसे he is poor he is honest, ऐसे दे देता आपको she is rich she is not happy, ठीक है। तो आप ऐसे ही बनाएंगे। अगर मान के चलिए कंपाउंड बनाना हो कॉन्ट्रास्ट वालों को, तो आपको यहाँ या तो यट का प्रयोग कर देना है, या फिर बट का प्रयोग कर देना है, या फिर स्टिल का। ये हो जाएगा आपका कंपाउंड सेंटेंस। क्या हो जाएगा? कंपाउंड, ठीक है। ध्यान रखें ये एग्जाम्पल्स पूछे गए हैं और पूछे जाने की संभावना रहेगी। आगे कह रहा है change any one of the following as directed, आ रहे वाक्यों में से किसी एक को निर्देश के अनुसार बदलिए। तो पहला है besides making a promise you kept it, यानी कि एक वायदा करने के अतिरिक्त तुमने इसे पूरा भी किया। कंपाउंड में इसे बनाना है। तो आप कैसे कहेंगे तुमने ना केवल एक वायदा किया बल्कि इसे पूरा भी किया। आप ऐसे भी कह सकते हैं तुमने एक वायदा करने के साथ साथ इसे पूरा भी किया। तो सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लिखना है, तो यहाँ यू लिखा है तो आप लिख लेंगे यू। अब उसके बाद में आपको बिसाइड्स तो हटा देना है क्योंकि ये तो प्रपोजिशन है, वर्ब लिखेंगे तो ये आपका पास्ट में है, तो इस जीरन फॉर्म को आपको पास्ट इंडेफिनिट में ले आएंगे तो मेड हो जाएगा। उसके बाद लिख देंगे अ प्रॉमिस, क्या लिख देंगे? अ प्रॉमिस। उसके बाद आप लिख देंगे एज वेल एज, क्या लिख देंगे? एज वेल एज। अब आप सब्जेक्ट लिख चुके हैं तो कैप्ट इट लिख दीजिए केवल, क्या लिख देंगे? कैप्ट इट। ये बन गया compound. You made a promise, आपने एक वायदा किया, एज वेल एज और साथ ही साथ कैप्ट इट, आपने इसे पूरा भी किया। आप चाहें तो यू भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मान के चलिए नॉट ओनली से बनाना हो तो आप लिखेंगे यू। अब यहाँ देखिए आपका पूरा ही जो प्रेडिकेट है अलग है, तो आपको यहाँ लिखना होगा not only. You not only, आपने ना केवल, अब इसे आप पास्ट इंडेफिनिट में लाएंगे क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट में है, तो आप लिख देंगे made. You not only made a promise, a promise, आगे आप लिखेंगे बट आल्सो, क्या लिखेंगे? बट आल्सो, आगे लिख दीजिए कैप्ट इट, कैप्ट इट, यानी कि आपने ना केवल एक वायदा किया बल्कि आपने इसे पूरा भी किया। आगे है did you not write a letter, passive में बदलना है। तो साथियों जहां भी आपको डिड देखने को मिले डिड आप हटा देंगे, वहां वॉज या वर का प्रयोग करेंगे। तो अ लेटर सिंगुलर है तो डिड हटाएंगे, आप लिख देंगे वॉज, उसके बाद आप लिख देंगे a letter, was a letter, write का थर्ड फॉर्म लिखना है, सॉरी नॉट रह गया है तो नॉट लिख देंगे पहले, उसके बाद राइट का थर्ड फॉर्म लिख देंगे रिटर्न।
आगे by you question mark, was a letter not written by you, ये हो जाएगा आपका पैसिव वॉइस। नॉट जहाँ लिखा है वो वहीं लिखा रहेगा, डब्ल्यू एच वर्ड जहाँ लिखा है वो वहीं लिखा रहेगा, ठीक है। अगला है करेक्ट करना है किसी एक को आपको, तो being a holiday we did not go to school. अब साथियों ज़्यादातर टीचर करते क्या हैं, यहाँ बीइंग को कुछ कर देते हैं, कुछ कर देते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है ये नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट का क्वेश्चन है और नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट में आपको दोनों सेंटेंसेज के सब्जेक्ट लिखने होते हैं, क्योंकि नॉमिनेट का मतलब होता है सब्जेक्ट और एब्सोल्यूट का मतलब होता है फ्री, यानी कि स्वतंत्र करना। तो ये वही है, देखिएगा being a holiday present participle से बनाएंगे तो ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि प्रेजेंट पार्टिसिपल में आप जानते हैं बीइंग हम जब करते हैं दोनों दिए गए वाक्यों के सब्जेक्ट एक ही हों। जैसे यहाँ मैं लिख देता हूँ a tiger was hungry, a tiger was hungry, ठीक है, ये क्वेश्चन है। और ही किल्ड अ गॉट, तो यहाँ देखिए ही किसके लिए आ जाए, टाइगर के लिए, तभी आप बनाते हैं बीइंग हंग्री, भूखे होते हुए अ टाइगर किल्ड अ गॉट, यानी कि एक बाघ ने एक बकरी को जान से मार दिया। लेकिन ये नॉमिनेटिव है, क्यों? पहले से हमें रीजन का पता चल रहा है और दूसरे से रिजल्ट का। अब आप जानते हैं दिन, मौसम, महीना, इसके लिए आप इट का यूज करते हैं, तो आपको लिखना होगा it being. कई बार पूछा गया है, बहुत बार बच्चों ने गलत किया है, it being a holiday, it being a holiday. उसके बाद आपको कॉमा से जोड़ना होगा, कॉमा और आगे लिख देंगे we did not go to school, तो ये करेक्ट आंसर आपका होगा। कई बार पूछा गया है ये। अगला है if he will come comma I shall teach him, तो ये कंडीशनल सेंटेंस है, हिंदी में कह रहा है यदि वह आएगा तो मैं उसे पढ़ाऊंगा। आप कहेंगे सर दोनों में गागी गे है, सही होना चाहिए, नहीं साथियों। इफ हो गया आपका, अनटिल हो गया आपका, अनलेस हो गया आपका, ये क्लॉज कभी भी आपको फ्यूचर में नहीं लिखने हैं, ये क्लॉज आपको कभी भी फ्यूचर में नहीं लिखने हैं। अब कहेंगे सर फ्यूचर का मतलब, यानी कि इन्हें कभी भी आप इनके साथ वाले क्लॉज में विल या सेल का प्रयोग नहीं करेंगे, विल या सेल का प्रयोग नहीं करेंगे। विल और सेल सबसे पहले हटा देंगे आप। अगर मान के चलिए सब्जेक्ट आपका एक वचन है तो क्रिया में एस या ई एस आपको लगानी है, और प्लूरल है तो विल और सेल को ही हटा दीजिए, केवल क्या लिख देंगे we one, ठीक है। तो देखिएगा सबसे पहले आप if he will आप हटा देंगे, कम में आप लगा देंगे एस, तो if he comes comma I shall teach him. ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, इसे आप मुझे बनाएंगे if you, if you will help me, help me comma I shall thank you.
thank you. इसे करेक्ट करके कमेंट में सेंड कीजिए। If you will help me I shall thank you. Time and tense में मैंने पूरा पढ़ाया है, एक बार आप देख सकते हैं। अच्छा, एक और क्वेश्चन है, death is preferable than dishonour. तो यहाँ एक छोटी सी जानकारी लिख लीजिएगा, प्रेफर हो गया या प्रेफरेबल, प्रेफर हो गया या प्रेफरेबल, इनके साथ गलती से भी आपको then का प्रयोग नहीं करना है साथियों। किसका प्रयोग नहीं करना है? Then का। इनके साथ आप प्रीपोजिशन टू का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे? टू का। ऐसे ही आपका फर्दर हो गया, क्या हो गया? फर्दर। अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रेशर प्रिपरेशन करें वहाँ मिलेगा। फर्दर के बाद में बात करें नेक्स्ट हो गया आपका, क्या हो गया? नेक्स्ट। इनके साथ भी टू का ही प्रयोग करना है आपको। किसका प्रयोग करना है? टू का। ऐसे ही जो Latin adjective I O R पर समाप्त होते हैं उनके साथ भी आपको then का प्रयोग नहीं बल्कि टू का प्रयोग करना है। किसका प्रयोग करना है प्यारे साथियों? टू का। जैसे सीनियर, जूनियर, ठीक है। तो क्या गलती है बताओ इसमें? तो आप कहेंगे सर then नहीं बल्कि क्या होना चाहिए? टू। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है। He is junior, junior to me, ये सही है या गलत है, बस इतना आपको बताना है। आई ओ आर लगा है तो ये टू सही है या गलत है ये बताना। ये दोनों मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके होमोफोन्स हैं, ठीक है। अच्छे से आप इन्हें तैयार करिएगा। ये स्टोरी आपको मैंने ट्रांसलेट करके डाल दी है, आप सर्च करना। प्राचीन काल में विक्रमादित्य नाम का एक राजा देश में राज्य करता था, ठीक है। तो आपको पूरी ट्रांसलेशन बहुत अच्छे से मैंने डिस्कस की है। Section D most important questions हैं ये। तो क्वेश्चन नंबर सेवन के अंतर्गत, क्वेश्चन नंबर सेवन के अंतर्गत लगभग चालीस शब्दों में आपको क्वेश्चन का आंसर देना है। अगर सटीक है तो ज़्यादा भी जा सकता है, कम भी रह सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, why did the pedlar consider the world as a rat trap. यानी कि चूहेदानी विक्रेता ने इस संसार को एक चूहेदानी के रूप में क्यों विचार किया। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा यह क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछा गया है। या फिर इसे नहीं लिखना चाहें तो ये लिख सकते हैं, what did M Hamel say about the language and its importance. Mister Hamel ने भाषा के बारे में क्या कहा और इसके महत्व के बारे में, ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इसके बाद who was Mukesh and what was his ambition, most important question है, मुकेश कौन था और उसकी महत्वाकांक्षा क्या थी। और इससे भी इम्पोर्टेंट है, what did the instructor do to train Douglas, प्रशिक्षक ने डगलस को प्रशिक्षित करने के लिए क्या किया। तो आइए मैं शो करता हूं इनके आंसर। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और उसका आंसर ये देख सकते हैं। उसके बाद ये एम्बिशन वाला जो क्वेश्चन था उसका आंसर देख सकते हैं। और ये है what did the instructor do to Trent Douglas. I hope आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। और एम हेमल ने भाषा के बारे में और इसके महत्व के बारे में क्या कहा था, आप देख सकते हैं कितना सजा हुआ है, तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये इसका हिंदी वर्जन है। आइए देखते हैं नेक्स्ट जो लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछे हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट के अंतर्गत किसी एक क्वेश्चन का आपको लॉन्ग आंसर में मेंशन करना है। तो इसमें जो आपका फर्स्ट जो क्वेश्चन है मोस्ट इम्पोर्टेंट है, how did Gandhi ji reach Champaran and what did he do there, यानी कि गांधी जी चंपारण कैसे पहुँचे और उन्होंने वहाँ क्या किया। एक अगला क्वेश्चन है, give a character sketch of pedlar in the story the rat trap. दोनों मोस्ट इंपोर्टेंट हैं। आइए देखते हैं इनके सॉल्यूशंस। तो ये देख सकते हैं आप इसका आंसर, आप चाहें तो एक स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। और जो कैरेक्टर स्केच आपसे पूछा है पेडलर का, उसे आप ऐसे हेडिंग्स में लिख सकते हैं, ज़्यादा बड़ा नहीं है, तीन हेडिंग है, आसानी से कवर हो जाएगा, आसानी से लर्न कर लीजिएगा। आइए आगे देखते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे। क्वेश्चन नंबर नाइन के अंतर्गत आपको इस स्टेंजा को आसानी से पढ़ना है और उसके बाद आपको आंसर मेंशन करना है। बनाना भी मैंने सिखाया है। आपसे ये कह रहा है कि what lesson can the earth teach us, तो आप इसी में से बना सकते हैं। The earth can teach us, पृथ्वी हम लोगों को सिखा सकती है। As when everything seems dead and later proves to be alive, ऐसे लिख देंगे आप। अगले में कह रहा है what remain alive when everything seems to be dead, यानी कि क्या जीवित रहता है जब प्रत्येक चीज़ें मृत हो जाती हैं। तो देखिए वॉट के बाद में सीधा मेन वर्ब या हेल्पिंग वर्ब दिया है आपको, तो ये आपका सब्जेक्ट है, वॉट की जगह पर ये आंसर लिखेंगे तो आप लिखेंगे ओनली द अर्थ रिमेन्स, केवल पृथ्वी ही जीवित रहती है, ठीक है। What does the poet ask us to do, तो आप लिखेंगे यहाँ the poet ask us to keep quiet, keep quiet, शांत रहने के लिए कहता है। आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है, देखो ये लिखा है कीप क्वाइट, यानी कि आप सभी क्या हो जाएंगे, शांत हो जाएंगे। तो द पोएट आस्क, एस हो जाएगा यहाँ, डज हटेगा, बताया नहीं आपने यार। The poet ask us to keep quiet, ठीक है। ये तीन आपके मोस्ट इम्पोर्टेंट सेंट्रल आइडियाज़ हैं, ठीक है, लेकिन ये दो तैयार कर लेंगे आपका काम चल जाएगा। आइए इनके आंसर मैं आपको शो कर देता हूँ। उससे पहले ये भी देख लीजिएगा, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके, इनमें बात करें विशेषकर तो ये दो क्वेश्चंस मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाते हैं आपके, ठीक है। ये भी अच्छा क्वेश्चन है आपका और ये लॉन्ग है। तो आइए सभी के आंसर मैं आपको शो कर देता हूँ। आपसे स्टैंडा पूछा था, आप ये देख सकते हैं, इनके आंसर से ये लिखे हुए हैं।
और जो सेंट्रल आइडिया है मोस्ट इम्पोर्टेंट, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अच्छे से मैंने डिस्कस किया हुआ है इन्हें। ये अ थिंग ऑफ ब्यूटी का सेंट्रल आइडिया है। ये कीपिंग क्वाइट है, तीन ही याद करने हैं आप लोगों को। यहाँ भी दो बार प्रिंट हो गया है तो एक ही रख लेना, ठीक है। उसके बाद जो आपको विस्तार से यानी कि सप्लीमेंट्री से क्वेश्चन पूछे हैं उनके ये स्क्रीनशॉट हैं, ले सकते हैं आप। जो सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछा था और ये है what was the chief aim of the students on ice programme, तो ये आंसर लिखा हुआ है आपके सामने। और अगला क्वेश्चन था आपका, डॉक्टर सदाऊ को अमेरिका क्यों भेजा, ये भी अच्छा क्वेश्चन आपका, ये देख सकते हैं। तो ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप इसका। और ये है आपका कैरेक्टर स्केच ऑफ हाना। और उसके बाद जो अंतिम क्वेश्चन आपसे पूछा था, मिस्टर लैम डेरी को कौन सी कहानी सुनाते हैं और क्यों। तो मैंने पूरा प्रयास किया है बेहतरीन से बेहतरीन क्रा-, आ, जो बुक्स हैं उनका मटेरियल आप लोगों को प्रोवाइड करने का। टोटल मैं आपको सात या आठ क्वेश्चन पेपर इसी प्रकार से सॉल्व कराऊंगा। आप जुड़े रहें, सभी को देख लेते हैं तो काफ़ी यूजफुल रहेंगे आप लोगों के लिए। वीडियो कैसा लगा बस कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं, ना लाइक करें ना शेयर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Thanks for watching.